Hello everyone and welcome to my channel Titus class. English grammar की सीरीज़ में बहुत सारी चैप्टर्स कंप्लीट हो चुकी हैं। अभी भी अगर आपने क्लास ज्वाइन नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि क्लासेस डेली चलती हैं और आपका इंग्लिश ग्रामर का कंसेप्ट अगर आप कंटिन्यू क्लास करेंगे तो बहुत अच्छे से क्लियर होगा। हमने इसके पहले वाली क्लास में पढ़ा था vowels and consonants, तो आज मैं उससे रिलेटेड कुछ वर्कशीट ले आई हूँ। Question number 1, write V if the word is a vowel and write C if the word is a consonant. अब यहाँ पे हमें पहचानना है, हमने बताया था वावल क्या होते हैं, A E I O U, ये 5 vowels होते हैं और इसे हम वावल इसीलिए कहते हैं क्योंकि जब भी हम इनका उच्चारण करते हैं तो हमारा मुंह खुला रहता है। और कंसोनेंट का उच्चारण जब हम करते हैं तो हमारा मुंह या हमारी जीभ किसी न किसी से टकराती है, मीन्स आपस में टकराती है या होंठ जीभ से टकराती है, इसी वजह से हम उसे कंसोनेंट या व्यंजन कहते हैं। तो आइए देखते हैं। यहाँ पे देखिए पीकॉक, पी होता है कंसोनेंट तो यहाँ पे मैं लिखूंगी सी। एनवेलप ई होता है वावल तो यहाँ लिखूंगी we. Balloon B होता है कंसोनेंट, फिर से मैं यहाँ लिखूंगी सी। नेक्स्ट फिश, एफ होता है कंसोनेंट तो मैं यहाँ लिखूंगी सी। आउल होता है, आउल का ओ, सॉरी ओ होता है वावेल तो मैं यहाँ लिखूंगी वी. ई होता है वावेल, आई का ई होता है वावेल, तो यहाँ पे भी मैं लिखूंगी we. Orange का ओ होता है वावेल तो यहाँ भी लिखूंगी we. Kettle का के होता है कंसोनेंट तो यहाँ लिखूंगी मैं सी। ट्रक का टी होता है कंसोनेंट तो यहाँ भी मैं लिखूंगी सी। बॉटल का बी होता है कंसोनेंट तो यहाँ भी मैं क्या लिखूंगी सी। लैम्प का एल होता है कंसोनेंट तो यहाँ भी मैं लिखूंगी सी। लास्ट ड्रम का डी होता है कंसोनेंट तो यहाँ भी मैं लिखूंगी सी। तो इस तरीके से हम ये वाली वर्कशीट को सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, colour the vowels in red and consonants in yellow. यहाँ पे हमको कलर करना है, तो हमको पता है वावेल को रेड से कलर करना है। वावेल कौन कौन से हैं? 5 vowels हैं। ए, तो ए को मैं यहाँ रेड से कलर करूँगी। यहाँ पे आई है, ये भी वावेल है। यहाँ पे ई है, इसे भी मैं रेड से करूँगी। ए ई आई ओ और यू, और बाकी जितने भी कंसोनेंट हैं उन्हें हमें किन से करना है कलर? येलो। तो यहाँ पे मैं येलो से कलर कर दूंगी। This is so easy, कितना इजी है ना। 21 कंसोनेंट्स हमने उस दिन काउंट किए थे ना इसके पहले वाली क्लास में, 21 कंसोनेंट्स एंड 5 vowels। तो कोई भी पूछेगा आपको how many consonants are there, क्या बोलोगे? There are 21 consonants and there are 5 vowels. A E I O U को छोड़कर जितने भी लेटर्स हैं, अल्फाबेट्स हैं, वो सारे कंसोनेंट्स हैं। ये देखिए मैंने कलर कर दिया। अगर आपको कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन पे ज़रूर लिखिए। आज की वीडियो आपको बहुत हेल्प करेगी और इस तरीके की इजी वर्कशीट आप पहले सॉल्व कीजिए, बाद में हम धीरे धीरे डिफ़िकल्ट वर्कशीट सॉल्व करेंगे। वावेल और कंसोनेंट की मैंने और भी क्लासेस ले रखी हैं, आप चाहे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जो लिंक है इंग्लिश ग्रामर की पूरी की पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप वहाँ पे जाकर भी देख सकते हैं। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.